तो गांव वालों और भाई और बहनों सब लोग वापस वेलकम बैक। खाना दबा के खा के आया हूँ मैं आज, मकर संक्रांति थी, सब मीठा मीठा खा के आया हूँ, मजा आया। क्यों, क्या हुआ?
नहीं सर, इधर क्या मीठा है?
नहीं नहीं, हमारे लिए आया था बाहर से तो मजा आया। <laughs> So I am so sorry if I did hurt you, या फिर मैंने तुम्हें कुछ याद दिलाया तो ठीक है। एनीवेज मैं तो खाना खा के आया हूँ। अब सुनिए मेरी बात। जो बच्चे स्पेशली वर्चुअल देख रहे हैं या पेनड्राइव मॉडल पर है, इधर मैं आया, खाना खाया हुआ था, ये एक कारण है, और दूसरा कारण इधर चुपचाप बैठा, इनको बोला कि पहले सारे क्वेश्चंस करो उसके बाद में आगे जाएंगे। तुम जो वर्चुअल और पेनड्राइव से भी कर रहे हो रिवीजन लेक्चर्स, क्वेश्चन नंबर 3 जब तक खुद से एक बार ट्राई नहीं कर लेते हो तब तक आगे नहीं जाना, मतलब नहीं जाना। You should do question number 3 from the, from the what module first on your own and then only try and start solving with us. So can I start with question number 3? एक बार चेक कर लेंगे बेटा, मैंने जो ट्राई बोला था। सो बेटा जी पहले काम करता हूँ, मैं अकाउंट सारे बना लेता हूँ क्योंकि क्वेश्चन तो मैं एक बार ऑलरेडी पढ़ ही चुका हूँ। So let's create the account, ठीक है। मिटले मुझे अकाउंट नंबर बता, अकाउंट्स बता कौन से कौन से।
Branch stock account, branch
हाँ ऐसे ऐसे नहीं बोलते बेटा, ब्रांच स्टॉक अकाउंट और फिर
branch फिर ब्रांच एडजस्टमेंट,
गलती आपकी हमको डैश मिलेगा।
ब्रांच, ब्रांच एडजस्टमेंट बेटा,
एडजस्टमेंट, फिर
अरे कोई अरे कोई
ब्रांच पी एंड एल,
फिर ब्रांच पी एंड एल अकाउंट, फिर
फिर loss in transit account,
loss in transit account, okay,
फिर loss by theft account.
loss in transit account और लॉस बाय थेफ्ट, ओके, और कुछ?
हाँ बस।
अरे मेरे पास में भी था, तुझे वो कुछ बोला लॉस बाय थेफ्ट अकाउंट, ठीक है। मैं बोला अभी फिगर्स कहाँ कहाँ से आएंगे, ठीक है। सो बेटा जी opening stock at its cost, तो तुमने ऐसा लिखा होगा to balance brought down
हाँ फाइव थाउजेंड
5000, और बेटा जी इसका ब्रांच एडजस्टमेंट के क्रेडिट साइड में बाय,
स्टॉक रिजर्व
तू कुछ बोल रहे हो, अच्छा बाय स्टॉक रिजर्व, ये बोल रहे हो, बाय स्टॉक रिजर्व आपने लिखा होगा 5000 into 25 divide by 125,000, ठीक है,
हजार
हाँ
पहला आइटम गया। फिर to goods sent to branch
बीस हजार
बीस हजार।
it is 20,000, it is even it is at IP, yes, और फिर इधर लिखोगे by goods sent to branch it would be 20,000 into 25 divide by 125, do you all appreciate?
Stock loading four thousand four thousand.
4000, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं बेटा जी, लॉस इन ट्रांजिट, तो बेटा जी हम लिखेंगे बाय लॉस इन ट्रांजिट,
Sir अपन
तो गुड़िया इधर से तो निकालेगी क्या नहीं निकालेगी? अकाउंट बनाया तो गाय छाप।
हाँ निकाल।
सो लॉस इन ट्रांजिट इधर क्रेडिट हुआ, हाँ या नहीं? और फिर लॉस इन ट्रांजिट को डेबिट करेंगे टू ब्रांच स्टॉक, कितना लिखेंगे? 2500। फिर ये लॉस इन ट्रांजिट का क्लेम मिला है क्या बेटा? हाँ। सो इधर क्या लिखेंगे? By branch adjustment account 500।
Five hundred.
और बचा हुआ कैश मिला है क्या बेटा?
हाँ।
By cash oblique bank 2000। So बेटा जी इस केस में कोई भी आइटम पी एंड एल अकाउंट को हिट नहीं करेगा, पूरा 500 कहाँ हिट करेगा? Branch adjustment. So here it will be what? To loss in transit, सही है? ये लिख दूंगा 500 बेटा। फिर loss by theft, by loss by theft
हजार।
1000 रुपए आएगा, ओके। इसका सेकंड इफेक्ट कहां जाएगा? लॉस बाय थेफ्ट के डेबिट साइड में टू ब्रांच स्टॉक अकाउंट, आपने बोलना है 1000। फिर ये यहां से जाएगा बाय ब्रांच एडजस्टमेंट 200 आ रहा है क्या? और बचा हुआ कहां हिट मारेगा? By branch P and L account 800।
Eight
So does that tally? Yes. Now where will I put 200 to branch P and L adjustment and 800 where? Branch P and L account. So 200 I will put it up here, branch adjustment क्या लिखूंगा? To loss by theft कितना लिखेंगे?
Two hundred.
200। And branch P and L के यहां पर कितना लिखेंगे? To loss by theft.
Eight hundred.
You mean 800? Yes. So with this you are left out with what option? झंपिया लॉस इन वेट नॉर्मल है, नॉर्मल का ट्रीटमेंट क्या बताया मैंने? ब्रांच स्टॉक के क्रेडिट साइड में बाय ब्रांच एडजस्टमेंट कितना बताएंगे बेटा?
Five hundred.
500। और ब्रांच एडजस्टमेंट के डेबिट साइड में टू ब्रांच स्टॉक, ये नॉर्मल लॉस है बेटा 500। बहुत बढ़िया। इसके बाद आपका नेक्स्ट आइटम है sales. So sales credit side में ना, बाय कैश, बोल बेटा 25 500।
Twenty five.
और फिर एक्सपेंसेस कहां जाएगा? Branch P and L account to expenses, by कहां बेटा? To expenses 8000। Closing stock, stock के क्रेडिट साइड में बाय बैलेंस कैरिड डाउन कितना आएगा बेटा?
Six thousand.
इसका क्या होएगा क्रिएट? स्टॉक रिजर्व, तो डेबिट साइड में to stock reserve branch adjustment में। सो 6000 इंटू 25 डिवाइड बाय 125, 1200। डन। अच्छा क्लेम रिसीव्ड तो ऑलरेडी कर ही दिया है, डन डन डन। अभी एक काम करो, लॉस इन ट्रांजिट टैली हो गया, लॉस बाय थेफ्ट भी टैली हो गया, हाँ या नहीं? अभी अपने पास जो अकाउंट रहा है वो कौन सा है बेटा जी? ब्रांच स्टॉक। तो बेटा ब्रांच स्टॉक का पहले टैली कर कर देखो क्या कौन से साइड में फिगर आ रहा है। दस पांच सौ आ रहा है क्या? देखो सरप्लस
Yes, sir.
माइनस पाँच हज़ार और माइनस ट्वेंटी थाउजेंड कितना आएगा? दस पाँच सौ। तो हम क्या लिखेंगे? टू सरप्लस ना, दस पाँच सौ। अब ये सरप्लस बेटा दो जगह जाएगा, लोडिंग, लोडिंग और ब्रांच पी एंड एल में cost.
Loading. Branch में लोडिंग
सो बाय सरप्लस, ऐसे सरप्लस से लिखना बेटा, सरप्लस का अलग अकाउंट बनाया वैसे।
Thousand one hundred.
So ten thousand five hundred into twenty five divide by one twenty five कितना आएगा?
Two thousand
टू थाउजेंड वन हंड्रेड। और क्रेडिट साइड में बाय सरप्लस
आठ चार सौ।
आठ चार सौ। अब आठ चार सौ कैसा है? दस पाँच सौ माइनस दो हजार सौ। और बेटा जी फिर क्या लिखेंगे? इधर का जो एडजस्टमेंट का बैलेंस है वो बताओ,
Four thousand seven hundred.
Four thousand. So to branch P and L account four thousand चार सात सौ। और ये इधर आएगा by branch adjustment account
Four thousand seven hundred.
Four thousand seven hundred. Now can you please take up the total? आठ चार सौ plus four thousand seven hundred minus eight hundred minus आठ हजार, कितना आ गया बेटा जी? चार तीन सौ। तो अपना क्या आएगा? Two G P L four thousand three hundred and with this it tallies.
G P L.
Do you all appreciate? Am I communicating? अच्छा अब बेटा मेरी बात ध्यान से सुनो, आ, यहाँ तक तो हो गया, ये हो गया, मतलब ये सभी का टैली भी हो गया, फोर थ्री हंड्रेड टैली हो गया क्या सभी का? अच्छा मेरी एक बात सुनो, जो पेनड्राइव और वर्चुअल बैच के स्टूडेंट्स है, प्लीज रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, अगर ये क्वेश्चन आपको टफ जा रहा है तो इसके पीछे कारण एकदम सिंपल है कि आपने इस क्वेश्चन को पहले ट्राई नहीं किया है। अगर आपने ट्राई किया है तो आपको ईजी जाएगा, अदरवाइज ये ईजी नहीं जाएगा। तो इसको ट्राई करने के बाद में ही आगे जाना है, ठीक है। Now important thing to be noted here, मैं कुछ क्वेश्चन अभी मॉड्यूल के कराने जा रहा हूं जो एक्स्ट्रा क्वेश्चंस है इन बच्चों के लिए, और जो वर्चुअल और पेनड्राइव में करेंगे उनको ये क्वेश्चन जहां पर मेरा क्वेश्चन बैंक खत्म होगा उसके आगे क्वेश्चन लगाए हुए मिल जाएंगे। हैव यू अंडरस्टूड? तो मतलब अगर मान लो अभी ये जो भी क्वेश्चन है आपके, इस क्वेश्चन के आगे आपको और एक नए क्वेश्चंस मिलेंगे, वो क्वेश्चन कर लेना। तुम्हारे को मैंने शीट दे दी है, और जो वर्चुअल पेनड्राइव बच्चों जो स्टूडेंट्स रहेंगे तुमको बुक मिलने के पहले बुक में थोड़ा सा अमेंडमेंट कर कर ये दो एडिशनल क्वेश्चन मैं और इंट्रोड्यूस कर चुका हूँ, तो आपको वो क्वेश्चन वहां से करना है। Is that okay? सो अभी के लिए मैं मॉड्यूल से पढ़ूंगा, बट आपको घर पर पढ़ना होगा तो आपको कहां से पढ़ना है, आपके टेक्स्ट बुक में ही रहेंगे। Is that okay? So let me start with, uh, those questions. So बच्चों ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है, एग्रीड? और पेनड्राइव वाले बच्चे अपने अपने टेक्स्ट बुक में चेक करेंगे, ठीक है। So please come down to the question 9 जो आपको मैंने अभी दिया है। Arnold of Delhi trades in ghee and oil, very bad. It has branch at Lucknow, Lucknow में ब्रांच है। He dispatches 25 tins of oil at rupees 1000 per tin and 15 tins of ghee at rupees 1500 per tin on first of every month.
The branch incurs some expenditure which is met out of its collection. This is in addition to expenditure directly paid by HO. So बेटा जी ये एक लाइन लिखकर रख लीजिए कि ब्रांच, या हाईलाइट कर दीजिए कि branch incurs some expenditure, branch incurs some expenditure which is met out of its collection. यहां पर आप दावे के साथ देख लेना रेमिटेंस का क्वेश्चन रहेगा। क्यों? क्योंकि ब्रांच पूरा पैसा नहीं भेजती है, कुछ खर्चा करती है और फिर भेजती है। आगे बढ़ते, following are the other details. बेटा दिल्ली एचओ है, लखनऊ ब्रांच है, तो लखनऊ परचेस नहीं करती है, एग्रीड। परचेस कौन करता है? एचओ। डायरेक्ट एक्सपेंस भी एचओ। उसके बाद में expenses paid by HO, underline the word paid by HO. Sales, दोनों के सेल्स दे रखे आपको। Collection during the year including cash sale, okay, collection during the year including cash sale, तो हाईलाइट करके रखो कि collection will include cash sale as well as collection from debtors. हाँ नहीं, it will include both cash sale and collection from debtors. Remittance by branch to HO, ये रेमिटेंस भी दे रखा। फिर आगे क्या बोला है? बैलेंस एज ऑन दिल्ली का दिया है बेटा, ghee oil, debtors, cash on hand, furniture and fittings and plant and machinery. किसका दिया है? दिल्ली एचओ। और फिर जब हम आगे बढ़ते हैं तो अभी हमें सारे डिटेल्स दी गई है किसकी? ब्रांच की, लखनऊ की ब्रांच की सारी डिटेल्स दे दी। फिर हम क्या करेंगे, बैलेंस एज ऑन घी ऑयल दिया, डेटर्स दिया, कैश ऑन हैंड दिया, furniture fittings, plant and machinery. Addition to plant and machinery six lakh two thousand seven fifty on one one two thousand and eleven. आगे बढ़े, rate of depreciation furniture and fittings at the rate of 10% and plant and machinery at the rate of 15% already adjusted in the above figure. Already adjust कर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
हाँ, पहले
The branch manager is entitled to 10% commission after charging such commission, whereas the general manager is entitled to 10% commission on overall company profit after charging such commission. General manager is also entitled to salary of rupees 2000 per month and general expenses incurred by HO is 24,000. Now read the question carefully. Prepare branch account in HO's book and also prepare Arnold's trading and P&L account excluding branch transaction. मतलब सिर्फ ब्रांच का trading P and L account, sorry branch का Branch accoount बनाना है और एचओ का trading P and L account बनाना है। अब यहां पर एक नोट लिख लीजिए, this trading P and L account will be as per 12th standard. इसमें भगवान के लिए ज्यादा दिमाग मत लगाना।
एचओ का थोड़ी ना सिखा रहा हूँ, अपने टॉपिक का नाम क्या है? Branch accoount. तो मैं यहां पर Branch accoount पहले बनाऊंगा, ब्रांच का प्रॉफिट निकालूंगा और फिर एचओ का ट्रेडिंग पी एंड एल accoount बनाऊंगा। तो दो भिन्न भिन्न चीजें हैं, दोनों को मिक्स मत करना, और मिक्स नहीं करोगे तो आराम से कर लोगे, ठीक। अच्छा, प्रिपेयर Branch accoount बोला है तो कौन सा मेथड याद करेंगे? डेटर्स मेथड। तो अब स्टॉक एंड डेटर्स से तुम बाहर आ पाते हो कि नहीं आ पाते हो ये भी चेक करूंगा, इसीलिए सारी चीजें मिक्स कर कर दी। Are you ready? So can we not create Branch accoount? लिखिए हेडिंग लखनऊ Branch accoount. इस क्वेश्चन को आपको दो बार पढ़ना पड़ेगा। पहले आप क्या बनाओगे? लखनऊ Branch accoount. कहीं पर भी लोडिंग परसेंटेज दिया है क्या? तो बेटा हम यहां पर अभी, यहां पर हम अभी कुछ भी नहीं कर पाएंगे except for what? Treating, assuming it that it is at cost. अपने पास ऑप्शन ही नहीं है। So are you all now ready? So बेटा जी क्वेश्चन पढ़ना शुरू करिए। First one, are you ready? Rough में बनाओ बेटा, जल्दी करते। Arnold of Delhi traders in ghee and oil, it has a branch at Lucknow. He dispatches 25 tins of oil at rupees 1000 per tin and 15 tins of ghee at rupees 1500 per tin on first of every month. तो कितने 12 महीने हो जाएंगे क्या? फर्स्ट ऑफ एवरी मंथ मतलब। सो इधर लिखो to goods sent to branch, to goods sent to branch, underline कर कर बेटा मैं लिखूंगा घी और फिर लिखूंगा ऑयल। घी का फिगर मैं लिखूंगा,
टेन
घी का लिखूंगा 15 टिन्स ना बेटा, 15 इंटू 12 इंटू 1500, और दूसरा कितना लिखूंगा बेटा जी?
ट्वेंटी फाइव इंटू
25 into 12 into 1000। Please get me the correct figure.
पहले का टू लाख सेवेंटी थाउजेंड।
2,70,000 आ रहा है क्या? अच्छा, दूसरे वाले का कितना आ रहा है बेटा?
तीन लाख।
3 लाख। Do you all appreciate? Yes. ये गुड्स सेंड टू ब्रांच की एंट्री है। अब तुम ये मत सोचो कि ट्रेडिंग accoount में क्या होगा अर्नोल्ड का, दोनों एक साथ इफेक्ट दोगे फंसोगे। जब अर्नोल्ड का ट्रेडिंग accoount बनाएंगे तब इंडिपेंडेंटली देखेंगे। अभी के लिए आपको क्या करना है, सिर्फ लखनऊ Branch accoount के ऊपर फोकस करना है। ना आगे बढ़ते बेटा, नेक्स्ट आइटम क्या बोला है? The branch incur some expenditure which is met out of its collection, देखना पड़ेगा। This is in addition to expenditure directly paid by HO. HO जो खर्चा करता है उसके अलावा। फिर परचेस दिए दिल्ली के, अभी हम लखनऊ का कर रहे हैं। डायरेक्ट एक्सपेंसेस दिए किसका?
Delhi.
Delhi
Direct expense HO का, हाँ एचओ का है। एक्सपेंस पेड बाय एचओ, मुझे एक एंट्री बताओ, expense paid by HO, Lucknow branch के लिए खर्चा किया, ब्रांच टू कैश, तो क्या हम लिखेंगे कि टू कैश, अंडरलाइन करके लिखेंगे एक्सपेंसेस।
branch
बताओ बेटा कितना है,
fourteen two fifty.
Fourteen two fifty.
14 टू 50। अगर तुम स्टॉक डेटर्स से निकलकर आंसर दे पाए तो तुम जीत रहे हो, समझ लेना। फिर नेक्स्ट सेल्स दिया बेटा, क्या सेल्स के एंट्री रिकॉर्ड करते क्या हम?
सेल्स।
Nine.
नहीं, हम किसके एंट्री रिकॉर्ड करते हैं?
Cash.
रेमिटेंस की,
तो कैश
बराबर है। तो सेल्स की नहीं होगी। सेल घी का दिया, ऑयल का दिया। फिर collection made during the year 647 three fif-, 330, भावुक मत हो, ये कलेक्शन है, बट क्या रेमिटेंस है क्या ये?
But remittance दिए है। नहीं।
नहीं। तो क्या बेटा जी मैं इधर लिखूं क्या, बाय कैश, रेमिटेंस कितना है अगला वाला,
Six lakhs thirteen thousand two fifty.
रेमिटेंस चेक करो बेटा,
Six lakh thirteen two fifty.
6,13,250। Do you all appreciate? छह तेरह दो सौ पचास, हाँ है ना।
Yes.
Yes sir.
आगे बढ़ते हैं, दिल्ली के बैलेंसेस दिए बेटा हमें, दिल्ली के बैलेंसेस में क्या इंटरेस्ट है?
कुछ नहीं।
एग्रीड। सो बेटा आगे क्या लिखा है, ओपनिंग बैलेंस, ओपनिंग बैलेंस,
घी का सत्रह हजार।
सो घी का लिखेंगे 17,000 ओपनिंग,
ऑयल का
ऑयल का 27,000,
क्लोजिंग बैलेंस भी दी।
डेटर्स का दिया, डेटर्स का बैलेंस दिया बेटा जी मुझे कितना,
Seventeen seven fifty five seven fifty.
Seventy five seven fifty.
75,750। वैसे बेटा इसके क्लोजिंग बैलेंसेस भी दिए, वैसे तो कैश इन हैंड भी दिया है, to opening cash, opening cash balance कितना दिया है,
हाँ। सात four zero.
Seven five four zero.
75,750।
Seven five four zero.
Seven five four zero.
मैं भी वही बोल रहा था, पता नहीं कौन कंफ्यूज कर रहा है। 7540।
<laughs> कोई नहीं।
और
फर्नीचर एंड फिटिंग्स भी दिया है क्या बेटा?
Yes sir.
हाँ।
Six to
सो टू फर्नीचर, हाँ बोलो भाई कितना है,
Six two six zero.
Six two five zero.
6250। अभी बेटा क्लोजिंग बैलेंस भी लिख देंगे क्या?
हाँ।
हाँ।
सो आ जाओ बेटा जी, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, उसके अंदर पहला स्टॉक, उसके अंदर घी 13,250, फिर ऑयल
Carried down. Forty four seven fifty.
44,750, फिर क्या है डेटर्स, बट बेटा पता नहीं है तो मैं क्वेश्चन मार्क डाल के रख दूंगा।
Cash. Cash. ढूंढना है। हाँ।
डेटर्स कैश
बारह तीन सौ पचास।
बारह तीन सौ पचास।
12,350,
फर्नीचर फाइव
फर्नीचर।
फर्नीचर, बेटा फर्नीचर को और डिप्रिसिएशन देनी है क्या? नहीं, ऑलरेडी दे रखी है, हाँ या नहीं?
Five six.
5625।
Plant and machinery.
Plant and machinery तो है ही नहीं है,
हाँ।
एग्रीड।
सर
आगे बढ़ते, आगे बढ़ते। Addition to plant and machinery on 1/1/2011, six lakh two thousand seven fifty. Comes a question, comes a question कि ये एचओ का है कि ब्रांच का है?
H O का है क्या इसमें?
ये एचओ का है। I can prove you with reason. बेटा ब्रांच कोई प्रोडक्शन नहीं कर रही है, कोई डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है।
हाँ।
So why will the branch require plant and machinery? So plant and machinery will be decided और will be assume to be of what? HO.
H O.
ठीक है, तो इधर कुछ नहीं आएगा। Rate of depreciation already adjusted ले लिया है। ब्रांच मैनेजर को कमीशन देना है, is entitled to 10% commission after charging such commission. Whereas general manager, general manager किसके साथ होता है? एचओ के साथ, तो वो एचओ के एडजस्टमेंट है। ब्रांच मैनेजर का हमें करना पड़ेगा। जनरल मैनेजर को सैलरी भी दी और general expenses incurred by HO दिया, तो एचओ के एक्सपेंडिचर। अब जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है लखनऊ ब्रांच में दो आइटम पेंडिंग है, एक डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस और एक मैनेजर का कमीशन, और फिर प्रॉफिट निकल जाएगा।
Debtor.
सो डेटर्स का बैलेंस निकालने के लिए memorandum debtors account.
Memorandum debtor
So let's start with memorandum debtors account.
To balance brought down.
Yes, बिल्कुल सही। तो हम लिखेंगे टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना है बेटा to balance brought down?
Seventy five seven fifty.
Seventy five five fifty,
Seventy five seven fifty.
Yes sir.
seventy five seven fifty. Done.
Yes sir.
By closing balance पता नहीं बेटा।
हम्म।
अच्छा, सेल्स दिया है क्या?
हाँ।
बट बेटा जी सेल्स में
Collection sixty four sixty six lakh forty seven three thirty four.
एक सेकेंड, कहीं पर भी कैश सेल दिया है क्या?
Cash plus credit
नहीं सर, पर रेमिटेंस दिया।
Collection दिया है सर।
कैश सेल्स दिया है क्या बेटा आपको?
नहीं।
किसी के बुक में कैश सेल्स कितना है?
नहीं।
या हम किसी भी हालत में निकाल सकते हैं क्या?
हाँ शायद रेमिटेंस दिया हुआ है।
कैसे कैश सेल कैसे निकलेगा गुड़िया? रेमिटेंस मतलब जितना पैसा भेजा, कैश सेल कैसा निकलेगा?
अच्छा।
टोटल सेल्स में से माइनस किया कलेक्शन तो।
नहीं।
कलेक्शन माइनस किया, क्रेडिट सेल माइनस किया, तो कलेक्शन में से क्रेडिट सेल माइनस किया तो कैश सेल मिलेगा, कलेक्शन थोड़ी ना माइनस कर सकते। अच्छा, तो सेल्स कहीं पर भी ये नहीं बताया कि क्रेडिट है कि कैश है। तुम्हें क्या करना पड़ेगा, इधर थोड़ा जुगाड़ का काम करना पड़ेगा। कैश और क्रेडिट सेल दोनों को मिक्स कर लेना पड़ेगा। क्यों? देखो मैं तुम्हें एक एग्जाम्पल बोल रहा हूं। एक अकाउंट है 10,000 डेटर्स अकाउंट, और क्रेडिट सेल है 50,000, और कैश रिसीव्ड है 30,000। सो बेटा क्लोजिंग बैलेंस आपका कितना आ जाना चाहिए? 30,000। ये एक्चुअल डेटर्स अकाउंट है। बट अगर मान लो मैं ऐसा बोल दूँ कि मैंने कैश सेल इसमें ऐड कर दिया 20,000 और कलेक्शन में भी कैश सेल ऐड कर दिया 20,000, तो क्या बेटा मेरे अकाउंट में कोई इंपैक्ट आ रहा है क्या?
नहीं।
तो सेल मुझे टोटल दिया हुआ है और कलेक्शन भी मुझे टोटल दिया हुआ है। बेटा इस प्रॉब्लम में it is not possible to bifurcate cash sale and credit sale. तुम कर कर बता दो मुझे। कैश सेल निकालने के लिए टोटल सेल पता होना चाहिए, उसमें से टोटल सेल पता है, क्रेडिट सेल पता होना चाहिए, क्रेडिट सेल माइनस करेंगे तो क्या मिलेगा, कैश सेल। अब हमें क्रेडिट सेल भी पता नहीं है और हमें कैश सेल भी पता नहीं है, तो हम कहां से निकालेंगे फिर कि कितना क्रेडिट सेल हुआ? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो एक और सिंपल ट्रिक क्या है कि डेटर्स में कैश और क्रेडिट सेल दोनों ले लेंगे और कलेक्शन में भी कैश और क्रेडिट सेल ए, दोनों ले लेंगे तो ऑटोमेटिकली फिगर मैच हो जाएगा। सही है? सो बेटा जी लिखो इधर टू सेल्स। अब बताओ मुझे सेल्स कितना है घी का?
Three lakh forty two seven fifty.
Three forty two seven fifty.
340 to 750, very good बेटा। एंड
Oil.
Oil का three fifteen seven thirty.
ऑयल का कितना है बेटा? 315 730। Do you all appreciate? अब बेटा जी बाय कलेक्शन, तो बेटा इस सेल में तुम ये बोल रहे हो ना कि कैश और क्रेडिट दोनों आ गया, तो कलेक्शन में भी मुझे दोनों लेना पड़ेगा। सो जरा देखो कलेक्शन ड्यूरिंग द ईयर मुझे पूरा का पूरा दिया है ना 647 330, और बोला इंक्लूडिंग कैश सेल्स। कोई और आइटम पेंडिंग रह रहा है क्या? कोई बैड डेट्स है, कोई डिस्काउंट अलाउड कुछ भी है क्या? नहीं। सो बेटा जी जरा निकाल कर बताओ तो मुझे डेटर्स का क्लोजिंग बैलेंस कितना।
Eighty six nine hundred.
तुम्हें इस मेथड का डीमेरिट भी समझ में आ रहा है क्या? वो अपने को जैसे चाहिए वैसे इंफॉर्मेशन भेजते थे वो लोग ब्रांच वाले। अब देखो इधर कैसे निकाल के भेजा, 86,900, this is what my debtors closing balance. से यस। चलो बेटा जी आ जाओ इधर। इधर हम क्या लिखेंगे? डेटर्स का बैलेंस कितना लिखेंगे?
Eighty six nine hundred.
86,900। मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि एक बार टिक मार्क कर दीजिए, घी का ओपनिंग है क्लोजिंग भी है क्या? ऑयल का ओपनिंग है क्लोजिंग भी है क्या? फर्नीचर ओपनिंग क्लोजिंग है क्या?
Oh.
डेटर्स भी आ गया और कैश बैलेंस भी आ गया, हाँ या नहीं? तो मतलब हमने सारे ही बैलेंसेस लिख दिए बेटा जी। अब इसके बाद में जो भी फिगर निकालेंगे वो क्या आ जाएगा? प्रॉफिट एंड लॉस। तो मुझे जीपीएल निकाल कर बताओ, to GPL general P and L account में जो जाएगा। ये बात समझ आ रही है क्या? सिर्फ डेटर्स का फिगर मिसिंग था जो हमने अभी कैलकुलेट किया, और डेटर्स का फिगर निकालने में थोड़ी सी मशक्कत करनी पड़ी।
Five eight three three five sir.
Five eight three three five.
अच्छा
Hmm. Ditto.
तुमसे स्लो कैसे हो गया रे मैं? 58335, यस और नो? बट बेटा 58335 में एक एडजस्टमेंट अभी भी बाकी है, कमीशन।
Commission.
Commission.
बट बेटा मुझे एक बात बता, ये कमीशन आफ्टर चार्जिंग है कि बिफोर चार्जिंग?
After charging. After ten.
आफ्टर। तो कमीशन तो अभी तक चार्ज किया नहीं, सो हम क्या करेंगे, टू कमीशन पेबल। बेटा आपको याद होगा तो ये क्लोजिंग लाइबिलिटी है, और क्लोजिंग लाइबिलिटी में कहां पर लिखूंगा? ओपनिंग रहा तो क्रेडिट साइड, क्लोजिंग रहा तो डेबिट साइड। याद आ रहा है क्या? जैसे असेट लिखी है वैसे क्लोजिंग लाइबिलिटी भी तो है ना। So can I not से 58335 into what is the rate?
Ten divide by hundred and ten.
10 by 110,
Five three zero three.
5303, और फिर इधर two G P L
Five three zero three two.
five three
Zero three two.
zero three two. Check कर लो बेटा जी। If you are all okay, can we move ahead to the next part? So after memorandum debtors account, you are all requested now to create the account called as trading and P and L account of Arnold. यहां तक हुआ बेटा? तो इसमें कौन सा एक फिगर आपको जो तंग कर सकता है वो ये वाला फिगर है।
Debtor.
इसको कंट्रोल कर दिया कि बात खत्म। Agreed? Now let's create trading and P and L account of what? Arnold. Now it has got nothing to do with branch. Trading and P and L account of branch. Question को दोबारा पढ़ेंगे और अभी डेटा किसका ढूंढेंगे? सिर्फ एचओ का। सो बेटा आओ मेरे साथ और मुझे बताओ क्या क्या डेटा है। Arnold of Delhi Traders in ghee and oil, it has branch at Lucknow. He dispatches 25 tins of oil at the rate of 1000 per tin and 15 tins of ghee at the rate of 1500 on first of every month. The branch incurs expenditure which is met out of its collection. This is in addition to the expenditure directly paid by HO. फिर आपको दिया गया है टू परचेसेस। सो बेटा पहले ओपनिंग स्टॉक आएगा तो मैं जगह छोड़ देता हूं, और फिर आएगा टू परचेसेस। टू परचेसेस में आएगा घी। घी कितना आएगा?
Fourteen lakh seven.
14,75,000। फिर आएगा ऑयल।
Twenty twenty nine.
ऑयल कितना आएगा? 29,32,000।
बेटा जब ये आ गए तो अब आपके पास और क्या है, direct expenses, to
Direct
direct expenses
three lakh eighty three two seventy five.
three lakh eighty two, sorry eighty three two seventy five.
Eighty
बेटा before we forget I would like to let you know कि जो हमने परचेस किया है उस माल में से हमने कुछ ब्रांच को भेजा है, अगर आपको याद होगा तो।
हाँ।
सो बेटा जी मैं इधर क्या लिखूंगा, by goods send to branch, याद आ रहा है ना? अब जो केसेस किए थे ना उसका हेल्प इधर हो रहा है कि इधर ट्रेडिंग में क्यों क्रेडिट हो रहा है, क्योंकि माल बेचने के अलावा कुछ भी किया तो इधर से आउट करने का माल को। और ये कहां पर लिखा हुआ है, घी और ऑयल। बेटा घी आपने भेजा था two Lakh seventy thousand, या फिर मैं ऐसे करूंगा fifteen ten into twelve into rupees fifteen hundred, और दूसरे वाले को कितना लिखोगे, twenty five ten into twelve into how much, thousand.
two lakh seventy thousand. पच्चीस तीन हजार।
Can I have the first figure?
Two lakh seventy thousand.
Two lakh seven.
Two lakh seventy thousand. Can I have the second figure?
Three lakh
Absolutely correct. And what will I write down? By sales. Sales भी कितना दिया है बेटा जी, घी और ऑयल। घी का सेल दिया 1846 350, और ऑयल का दिया बेटा जी 2741 250। Okay okay okay, sales आ गया, कलेक्शन ड्यूरिंग द ईयर हो गया, remittance by branch to HO हो गया। ये सारी चीजें trading P and L account में नहीं आती, हाँ या ना? आगे balance as on opening stock, तो बेटा क्या लिखेंगे, घी
One lakh
कितना बता रही गुड़िया, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड, और oil
एक लाख पचास तीन लाख पचास हजार।
three lakh fifty.
three lakh fifty thousand. That's correct बेटा।
क्लोजिंग स्टॉक भी है सर।
ओके, क्लोजिंग स्टॉक भी है, बाय क्लोजिंग स्टॉक
घी three lakh twelve five hundred.
घी two lakh
Three lakh twelve five hundred.
twelve thousand five hundred, oil
और oil four lakh seventeen two fifty.
seventeen two fifty. Do you all appreciate? Yes.
Yes.
अच्छा, कैश ऑन हैंड कहीं नहीं आएगा बेटा।
डेटर्स भी नहीं आएंगे।
फर्नीचर एंड फिटिंग्स, अच्छा सॉरी डेटर्स कहीं नहीं आएगा, कैश ऑन हैंड कहीं नहीं आएगा। फर्नीचर एंड फिटिंग्स बेटा इन दोनों के बीच का डिफरेंस ये डेप्रिसिएशन कहलाया जाएगा। So P and L account के डेबिट में लिखेंगे टू डेप्रिसिएशन, टू डेप्रिसिएशन। बेटा फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस बताओ, फर्नीचर का opening balance
Twenty one five hundred.
Twenty one five hundred.
twenty one five hundred minus
Nineteen
Nineteen three fifty.
19,350 क्या?
Two one five zero.
Two one five zero.
2150। अगर आपको रेट भी दिया है तो रेट से भी आप कर सकते हो, 10% रेट दिया है कि देखो, यस।
दस परसेंट ही लिया।
अच्छा, अब प्लांट एंड मशीनरी बेटा जी, प्लांट एंड मशीनरी, मशीनरी का क्लोजिंग बैलेंस कितना है बेटा? मशीनरी का क्लोजिंग बैलेंस बढ़ रहा है, दिख रहा है क्या?
हाँ।
हाँ या ना? अगर इन दोनों का डिफरेंस लिया तो सिर फोड़ क्या हो गया।
तो वो हाँ।
तो मशीनरी के लिए क्या करना पड़ेगा? ओपनिंग वैल्यू 3,07,250 है क्या, इनटू क्या रेट है उनका 15%, और दूसरा उनका एडिशन कितना है 6,02,750 इंटू 15%।
हाँ। हाँ।
बेटा डेट ऑफ एक्विजिशन चेक करो तो,
पर उसमें एडजस्ट होके आया वो।
नहीं नहीं, डेट ऑफ एक्विजिशन चेक करो तो 1/1/2011, और ईयर एंड कौन सा है,
First Jan. Thirty December. Jan to December वही है।
कहां पे दिया हुआ है? जैन टू दिसंबर, अच्छा दिसंबर है बेटा, हेडिंग देख लो दिसंबर है।
हाँ।
सो बेटा जी 6,02,750 इंटू 15% बताओ मुझे कितना है?
One lakh thirty six five hundred.
3,07,250 प्लस
Sir मैंने दोनों का मिला।
One lakh हाँ दोनों को
6,02,750 इंटू 15% कितना आ रहा है?
Five Yes.
1,36,500। Do you all appreciate? अब ये एक छत्तीस पांच सौ कैसा है देख लो एक बार। Plant and machinery single entry जागा हो, सिंगल एंट्री टॉपिक 3,07,250, बाय कितना किया है पांड्या?
हाँ। Fifty. Six lakhs two thousand seven fifty.
6,02,750, क्लोजिंग बैलेंस दिया है 773,500।
Hundred.
डिफरेंस निकालो,
One thirty six five hundred आ रहा है सर डेप्रिसिएशन।
एक छत्तीस पांच सौ आ रहा है कि डेप्रिसिएशन?
हाँ सर।
तो या तो तुम ये वाला तरीका यूज कर लो
हम्म है वो
या जैसे मैंने कैलकुलेट किया वैसे ले लो, बात वन एंड द सेम है। यस और no?
Yes sir.
So with this you are done with machinery का भी डेप्रिसिएशन है ना। अब मशीनरी के डेप्रिसिएशन के बाद आपको ब्रांच के दिया हुआ है उसका कोई लेना नहीं देना, बट ब्रांच का प्रॉफिट तो लेना पड़ेगा।
ब्रांच फाइनेंस
पी एंड एल अकाउंट के क्रेडिट साइड में जीपीएल लिखा था देखो ब्रांच के यहां पर डेबिट साइड में ब्रांच अकाउंट के।
हाँ sir.
So can I not write down by branch profit? बोल बेटा कितना है branch profit?
Three five lakh fifty three three two zero.
Five three Fifty three zero
530232,
Fifty three zero three three.
Three two zero. Three two sir three two.
53032.
Sir manager salary
अभी मैनेजर की सैलरी टू मैनेजर सैलरी नहीं बेटा वो मैनेजर कमीशन है। मैनेजर सैलरी
दो हज़ार पर मंथ।
तो 24,000 होएगा क्या? 2,000 पर मंथ।
हाँ।
और जनरल एक्सपेंसेस, जनरल एक्सपेंसेस ये तो 24,000 डायरेक्टली दिया है,
चौबीस हज़ार। हाँ।
Hmm.
Do you all appreciate?
Yes.
Now boys and girls, is there any other item which is pending?
No.
Now I am requesting you all to first calculate the GP. First calculate the GP.
Five nine seven zero
कितना बोल रहे गुंडिया?
Five nine seven zero seven
597.
Zero seven five
So to GP 5970
seven five
075.
हाँ बराबर है।
फिर क्या करेंगे? वही जीपी ब्रॉट डाउन करेंगे।
हम्म।
597075.
अभी वो दोनों प्रॉफिट पे फिर उसका कमीशन आएगा ना।
Now boys and girls, you are expected to calculate the commission. So commission के पहले प्रॉफिट निकालो. To, to profit before any adjustment.
Four six three five zero seven
463.
Five zero seven.
So to managers commission. जरा देखो जनरल मैनेजर के कमीशन का क्या है,
दस टके
क्या वर्डिंग है?
टेन परसेंट है।
Ten percent after
10 commission on overall company profit. Underline the word overall company profit, मतलब सिर्फ एर्नॉल्ड का स्टैंड अलोन प्रॉफिट नहीं, overall company profit after charging such commission. तो बेटा प्रॉफिट कितना बता रही थी तू?
Four lakh sixty three four fifty seven.
Sixty three four fifty seven.
463,
Four Four fifty seven.
457 into 10 by 110,
Four four forty two one thirty two. हाँ वही है ना।
Forty two one thirty.
42 132, and ये आ जाएगा 2.
Two
नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा बेटा जी?
four two one
421 325.
three two five five.
And does that tally?
Yes sir.
तो बेटा क्वेश्चन टफ नहीं था, एक डेटर्स का छोड़ दे तो क्वेश्चन टफ नहीं था, बट क्वेश्चन में मूवमेंट कहां से कहां कैसे क्या हो रहा है ये समझना बहुत जरूरी था। सो बेटा अभी तक हमने कौन से कौन से मेथड देख लिए, यहां तक आ जाने के बाद बताना।
Debtors and stock and debtors.
Debtors and stock and debtors method, yes और no?
Yes.
Yes sir.
Now I am going to teach you the next method that is called as final account method.
गुड़िया, एक डेमो देखने का क्या क्लास में? ठीक है, एक डेमो देखेंगे क्या? अच्छा, नीचे जो बच्चे बैठे होंगे अपने ऑफिस में, एसपीसी के ऑफिस में, वो बीकॉम कैंडिडेट होंगे।
हाँ।
बीकॉम तो हुआ होगा ना कम से कम, तो उनको प्रॉब्लम दिखाने का और ये लखनऊ Branch accoount दिखाने का और बोलने का कि इसमें प्रॉफिट निकल रहा है।
हाँ।
फिर वो Branch accoount देखेगा, ओपनिंग बैलेंस, घी, ऑयल, फर्नीचर, ये सब देखेगा, बराबर है ना। फिर वो बोलेगा अरे वो खर्चा क्यों नहीं बुक किया रे इसमें, देखो एक एक्सपेंस भी किया ब्रांच ने,
हाँ।
इसी क्वेश्चन में ब्रांच ने भी एक्सपेंस किया ना, तो पूछेगा कि नहीं पूछेगा, अरे एक्सपेंस दिख नहीं रहा, तुम बोलोगे ये रहा, तो ये तो बोलेगा ये तो एचओ का है, ब्रांच का एक्सपेंस का है, क्योंकि वो पुट्टा क्या सिक्का है रहता है, वो क्या सिक्का होता है पुट्टा, P and L account, trading P and L account, उसको नहीं सिखाया था branch account.
हाँ।
Branch account hardcore accounting आने को ना, तुमको मेरे पर भरोसा नहीं है तो मैं तुमको यहाँ से भेजता हूँ इस प्रॉब्लम के साथ, नीचे जाओ और किसी भी बीकॉम कैंडिडेट, एमकॉम कैंडिडेट को पकड़ो और उसको पूछो ये क्या चालू है, मेरे को बताना, मेरे को नहीं समझ में आ रहा कैसा प्रॉफिट आया। या अगर ये इससे पेट नहीं भरे उसका, ये समझा दे तो बोलने का ये स्टॉक एंड डेटर्स मेथड है। वो बोलेगा भाई क्या बोल रहा है तू, Branch एडजस्टमेंट accoount, क्या इसको जीपी बोल रहा है, नहीं सुना हमने कभी ऐसा कुछ रहता है, कुछ तो गलत पड़ा रहे तेरे को। I hope you are getting my point. So बेटा जी उस जमाने में भी कुछ ऐसी बातें हुई थी कि जो लोग पढ़ लिख कर आए थे उन्होंने बोला कि मुझे दिखाओ ब्रांच का प्रॉफिट कैसा है, तो अपने पोट्टे लोग चले गए Branch accoount बनाकर, Branch एडजस्टमेंट accoount बनाकर, एग्रीड। तो सामने वाले आदमी को समझ में नहीं आ रहा तो भाई क्या बोल रहा तू, ये क्या Branch accoount रहता, तू फर्नीचर फिक्सचर्स डेबिट साइड में क्यों लिख रहा, हमको तो ये सिखाया कि फर्नीचर फिक्सचर बैलेंस शीट में जाता है। तुम प्रॉब्लम को फील कर पा रहे हो? तो इसके वजह से जो डेटा दिया हुआ होता है उस डेटा में से अभी आपको चुन चुन कर चीजें निकालनी पड़ेगी trading P and L account की, और उससे फाइनल अकाउंट बनाकर देना है। As simple as that. अभी तक तुम trading P and L account कैसे बनाते थे 11th स्टैंडर्ड में, इसलिए अभी हमने एक बनाया। कैसे बनाते थे? ट्रायल बैलेंस के बेसिस पर या ऐसे ही बिना ट्रायल बैलेंस के, सॉरी ट्रायल बैलेंस के बेसिस पर बनाते थे। कहां पे? इलेवन ट्वेल्थ में ट्रायल बैलेंस देते थे, उसके बेसिस पर आप क्या बनाते थे? Trading P and L account. अब फर्क सिर्फ इतना है कि आपको ट्रायल बैलेंस नहीं दिया जाएगा, आपको दिया जाएगा Branch accoount, आपको दिए जाएंगे और भी कुछ अकाउंट्स, उनमें से अब आपको डेटा चुरा चुरा इधर फाइनल अकाउंट में डालना है और उसको सॉल्व करना है। Have you all understood? तो मैं एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेगा आपको, पूछ लो एक रिक्वेस्ट। बेटा जी जब अगला क्वेश्चन करने के लिए जाओगे तो जब trading P and L account भी बनाओगे तब आपको यह पता होना जरूरी है कि Branch accoount में कौन सा कौन सा डेटा कहां कहां से आता है।
जैसे मुझे बताओ क्रेडिट सेल Branch accoount में आता है क्या? Credit sale when you say Lucknow branch account, credit sale branch account में आता है क्या?
नहीं।
बट ट्रेडिंग accoount के क्रेडिट में आएगा क्या?
हाँ।
तो ये डेटा हमको कहां से निकालना पड़ेगा? स्टॉक accoount से या डेटर्स से भी।
Data.
स्टॉक accoount के भी क्रेडिट साइड में दिख जाएगा या डेटर्स के भी कौन से साइड में? डेबिट साइड में। से यस और no. So my dear friend, the next method which I am teaching you is final account method. You already know it. It just that I am not going to create it on the basis of trial balance, but on the basis of the details data which is given to me. और जो मैं क्वेश्चन अभी आपसे कराने जा रहा हूं, question number 5, you will not believe me, this is an exam, sorry, this is a module question. Question number 5 is your module question. तो बेटा फाइनल accoount मेथड कोई नया मेथड नहीं है, डेटा चुरा कर पुटअप कर देने का काम खत्म हो जाएगा। तो देखो क्या क्या बोला है। From the following information prepare memorandum trading and P and L account of branch. Memorandum word क्यों है? डबल इफेक्ट है ही नहीं, फिर भी हम trading P and L account बनाएंगे। And also show branch account as it would appear in the head office books at the end of the year. और कौन सा accoount बनाना है बेटा जी? Branch account.
Branch data.
साला नीचे Branch accoount मतलब debtors method, agreed? As it would appear in the head office books. So तुमको ब्रांच कैश दिया बेटा, ओपनिंग कैश पहले मुझे बताओ ट्रेडिंग पी एंड एल में कहीं जाता है क्या? नहीं। Receipt from debtors trading P and L account में कहीं जाता है क्या? अरे मुंह खोलो रे, receipt from debtors trading P and L में जाएगा क्या?
नहीं।
नहीं, बस उतना बताओ मुझे, बाकी ज्ञान मत बांटो। Cash sales,
हाँ सेल्स है ना
नहीं।
cash sales
sales
Trading account.
trading account credit side, sales कहां जाता अम्मा?
Cash sales.
हाँ कहां जाता?
Cash account.
Cash account debit side, credit effect sales में, और सेल्स कहां पे?
sales
Trading account credit side. अम्मा कैसे आंखें बंद करके को समझा समझा, सारे एक्सप्रेशन आ गए अम्मा के। अरे अम्मा कैश सेल्स ट्रेडिंग के क्रेडिट, हाँ अब चिल्ला मत, तू नहीं किया था तांडव पहले, अब तो थोड़ा सा ही बता रहा था। हाँ सर हाँ सर, नालायक मैं क्या जबरदस्ती बता रहा हूँ क्या तुझे? हाँ ये 3000 कहाँ जाएगा? पेटी कैश। बेटा कैश में से क्रेडिट हुआ पेटी कैश, मतलब हेड कैशियर ने पेटी कैशियर को 3000 रुपए दिए, यही मीनिंग है क्या? मीनिंग को समझो पांडे जी। पेटी कैशियर वो पैसा खर्च करेगा, वो जो खर्च करेगा वो एक्सपेंस हिट करेगा पी एंड एल accoount को। से यस। सो ये नहीं जाएगा, वो आगे जाएगा। बैंक ये क्या है?
डिपॉजिट
डिपॉजिट, ये कॉन्ट्रा है, कैश में से गया बैंक में जमा हुआ।
Trading P and L account में आता है क्या? नहीं आता है। और closing balance trading P and L account में आता है क्या? नहीं। कुल मिलाकर तुमको एक ही आइटम मिला क्या इधर?
कैश।
कैश सेल। बताइए। अब ऐसे अपने को हर एक अकाउंट को देखना पड़ेगा और ट्रेडिंग पी एंड एल अकाउंट में आता है क्या देखना पड़ेगा। ब्रांच डेटर्स ओपनिंग बैलेंस क्या नहीं, ट्रेडिंग पी एंड एल में नहीं आएगा।
नहीं।
सेल्स आएगा ट्रेडिंग के क्रेडिट में, बाय कैश नहीं आएगा।
नहीं।
और ये थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड इधर मैच हो रहा है, देखो receipt from debtors.
हम्म।
Discount allowed आएगा, बैड डेट्स आएगा, क्लोजिंग बैलेंस आएगा क्या?
आएगा।
क्लोजिंग बैलेंस आएगा क्या? नहीं आएगा, ये नहीं आएगा। सो मतलब बैड डेट्स और डिस्काउंट अलाउड आ गया। हाय रब्बा, अभी कौन सा अकाउंट बना दिया? Branch account. तुमने कमीनापन देखा क्या इस एग्जामिनर का? मतलब इतना कैसा कोई कमीना हो सकता है? तुमने क्वेश्चन में पढ़ा नहीं वापस से, देखो क्या लिखा, prepare branch account, show branch account भी बोला, और Branch accoount सेठ ने खुद बनाया है, बट पूरा नहीं बनाया, आधा बनाया है, और वो बोलेगा कि पूरा तू बना कर दे। तो अब इसमें से भी डेटा चुराने का है। टू कैश, ओपनिंग बैलेंस से क्या जाके देख लो कैश अकाउंट में, कैश अकाउंट बनाया हुआ है, और जाके देखो रे, हाँ डेटर्स भी ओपनिंग बैलेंस से क्या जाके चेक करो रे, हाँ या नहीं? डेटर्स है ओपनिंग बैलेंस, हाँ ये कुछ नहीं आएगा बट बस पूछ रहा हूं। फर्नीचर आएगा क्या? नहीं। स्टॉक आएगा क्या? बशी के गांव भर पेर स्टॉक आएगा क्या? हाँ कुछ नहीं आएगा। अभी कहां से आ गया ये? ये कहां जाएगा? Trading account debit side opening stock. अरे राम रे, गुड्स ट्रांसफर्ड आएगा क्योंकि ये ब्रांच का, ब्रांच का एक्सपेंस है,
आएगा।
By goods sent to
क्रेडिट नहीं बेटा, डेबिट में आएगा, क्योंकि मैं ट्रेडिंग पी एंड एल अकाउंट किसका बना रहा हूं?
डेबिट में गुड्स एंड
एचओ का, ए सॉरी ब्रांच का। एचओ के ट्रेडिंग पी एंड एल में क्रेडिट होगा, बट ब्रांच का एक्सपेंस है ना, तो डेबिट होगा और डायरेक्ट एक्सपेंस है।
यहाँ पे हाँ।
अरे समझ में आ रहा है क्या? पक्का? तो ये डेबिट होगा। फर्नीचर परचेस्ड नहीं आएगा। सन्ड्री एक्सपेंस आएगा क्या?
हाँ।
पी एंड एल, धन्यवाद धन्यवाद। अच्छा ये सन्ड्री एक्सपेंसेस तो सिर्फ पेड वाले होते हैं ना? ऑफ कोर्स नहीं, पेड वाले होते हैं इधर, अगर एचओ ने पे किया तो ठीक है, जिनको नहीं भरोसा है बाद में बात करेंगे। सन्ड्री एक्सपेंस आएगा अभी तक। एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग, ये ओपनिंग है, हाँ नहीं, कहां पे आएगा और कैसा आएगा?
आएगा। नहीं आएगा।
नहीं आएगा, हाँ दैट्स राइट। उसका क्या करने का मैं बताएगा। बाय बैंक, बाय बैंक, ये बाय बैंक बेटा रेमिटेंस टू व्हाट? एचओ है ना, हाँ रेमिटेंस टू एचओ है, ट्रेडिंग पी एंड एल अकाउंट में नहीं आएगा। और ये बैलेंस दिया इसके ऊपर ध्यान मत दो, क्योंकि ये बैलेंस निकाल कर दिया, भगवान जाने किसका बैलेंस है, Branch accoount का निकाल कर दे दिया, हाँ या ना। क्लोजिंग स्टॉक, अरे प्रभु धन्यवाद, कहां कहां से ढूंढ ढूंढ के फिगर निकाल रहे। और एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग 900, depreciation at the rate of 10% लेना पड़ेगा क्या? Of the book value has to be provided on furniture. एक प्रश्न पूछूंगा इस इंटेलिजेंट क्लास को, सिंगल एंट्री हो गया क्या?
हम्म।
सिंगल एंट्री नहीं हुआ?
हो गया।
वही मैं बोल रहा हूँ, सिंगल एंट्री चैप्टर हो गया है। सिंगल एंट्री में मेरे को एक बात बताओ, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस को कौन सा बैलेंस होता है?
Outstanding expense.
हाँ बराबर है, बराबर। Credit balance, opening, closing, paid,
Credit side, debit side, debit side.
Debit side, और फिर पी एंड एल अकाउंट का फिगर मिलता है क्या?
हाँ।
हाँ, तो अभी बेटा जी, बेटा जी, बेटा जी, ये ट्रांजैक्शन कौन सी होती है सन्ड्री एक्सपेंस वाली? Transaction between branch and HO रहती है क्या नहीं?
हम्म।
अभी ब्रांच अकाउंट है, ऐसे क्या देख रहे हो मेरे पास घूर घूर कर यार?
हाँ।
तो एचओ ने ब्रांच के लिए पे किया होगा तभी इधर 8000 आया।
Yes, sir.
सो इधर आना चाहिए था एक्चुअली टू कैश, और खर्चा कितना दिखना चाहिए था? 8000। सो तुम एक्सपेंस अकाउंट बनाओगे, ओपनिंग आउटस्टैंडिंग, क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग, जो पेड है वो डेबिट साइड में, और बैलेंसिंग फिगर किधर हिट मारेगा?
P and
P and L से हो झंपुड्या, चला मग थांबताय कशाला?
Yes, sir.
पहला अकाउंट बनाओ, वर्किंग नोट नहीं, वर्किंग नोट पहले कर लेते हैं।
ब्रांच।
गुड़िया कोई प्रॉब्लम?
Nice.
बनाओ sundry expense account by outstanding expense to outstanding expense to cash oblique bank account, HO has paid it. To cash oblique bank कितना आएगा?
आठ हजार।
कितना बता रहे भाई?
आठ हजार।
8000। ओपनिंग आउटस्टैंडिंग कितना है?
हजार।
1000, और क्लोजिंग आउटस्टैंडिंग कितना है?
नौ सौ।
900, और ये जाएगा by
P and L account.
P and L account
सात नौ सौ।
साइन 7900। अप्रिशिएट,
Yes sir.
ये बैलेंसिंग फिगर है। ए झंपुड़िया, एक पेटी कैश अकाउंट भी बनाओ। बताओ पेटी कैश एक्सपेंस कितना आएगा? बेटा पेटी कैश अकाउंट जब मैं बनाऊं तब हेड कैशियर ने हमको कैश दी थी, टू कैश कितना दिया?
तीन हजार।
3000। बेटा बच गई है कि क्या हुआ इस कैश के साथ?
उड़ गई। कुछ बताया नहीं ना सर इसका।
बेटा क्लोजिंग बैलेंस बताया क्या पेटी कैश का?
नहीं, ऐसे सिर्फ ट्रांसफर हो गया।
नहीं।
पेटी कैश का क्लोजिंग बैलेंस नहीं दिया है बेटा, तो क्या हुआ होगा कैश के साथ?
नहीं। खर्चा।
खर्चा हो गया होगा। Can I not write down by expense? ये समझ में नहीं आता है, ये अकाउंट बनाने के बाद में समझ में आया होगा तुम्हें। और ये 3000 कहाँ हिट मारेगा? P and L account.
Have you all understood?
Yes.
So can I not create trading and P and L account and at least wind up branch account?
हाँ।
ये मतलब ब्रांच का trading P and L account बनाएंगे। सो लिखिए फाइनल अकाउंट मेथड यहां से शुरू हो रहा है, लिखिए यहां से अक्सर memorandum trading and P and L account, memorandum trading and P and L account. Can I have the first item please?
Opening stock.
Opening stock बेटा है पता तुम्हें, बट अपन सीक्वेंस में जाते ना गुड़िया, हमें ब्रांच कैश अकाउंट में से दो आइटम मिल रहे हैं, एक कैश सेल और एक आइटम अभी मैंने ढूंढ के निकाला पेटी कैश एक्सपेंस, क्योंकि उसका क्लोजिंग बैलेंस दे नहीं दिया, वो खर्चा हो गया।
Petty cash PM.
सो कैश सेल, तो इधर लिखो क्या बाय सेल्स, इसके अंदर कैश सेल, बोल बेटा कितना है, 25,000।
Twenty twenty five thousand.
और इसी के साथ इधर मैं लिखूंगा पेटी कैश एक्सपेंसेस
तीन हजार।
3,000 बोल रहे हो क्या तुम? Yes. Can you please tick mark branch cash account?
Yes.
आप सभी लोगों से अनुरोध है अभी ब्रांच डेटर्स अकाउंट देखो, सेल्स, तो बेटा जी क्या मैं इधर क्रेडिट सेल भी लिख दूं क्या?
Sales. Yes, sir. Forty five thousand.
एब्सोल्युटली करेक्ट बेटा, 45,000। बेटा अभी नेक्स्ट
Discount allowed.
डेटर्स में आपको और कुछ आइटम मिले थे, discount allowed,
Bad.
P and L debit.
To discount allowed,
One thousand.
how much is discount allowed? 1000। How much is bad debts?
One thousand five.
Do you all appreciate?
Yes.
And you have got the debtors balance. अच्छा मुझे एक बात बताओ, ये ब्रांच अकाउंट से कौन से कौन से डिटेल्स को मिले थे?
Opening stock to opening stock.
पहले तो goods transfer.
टू ओपनिंग स्टॉक मिला ना बेटा, टू ओपनिंग स्टॉक कितना है ओपनिंग स्टॉक?
दस हजार।
10,000। फिर to goods sent to branch कितना बता रहे बेटा?
Forty five thousand. Forty five thousand.
45,000, दैट्स करेक्ट बेटा। फिर फर्नीचर परचेस्ड, उसके पहले सन्ड्री एक्सपेंस भी तो पता चल गया, टू सन्ड्री एक्सपेंस बताएंगे आप मुझे कितना है?
आठ हजार।
चुप झूठे, सन्ड्री एक्सपेंस मैंने वर्किंग की थी अभी
Seven thousand. Seven thousand nine hundred.
Seven thousand nine hundred. Sorry.
7,900, इजंट it?
Yes.
फर्नीचर परचेस पर डेप्रिसिएशन आएगा, बाय बैंक आएगा, बाय बैलेंस आएगा, यस और नो? ये रसगुल्लो कहीं पर यार क्लोजिंग स्टॉक नहीं मिला। क्लोजिंग स्टॉक नीचे मिल रहा है क्या?
चार हजार।
बाय क्लोजिंग स्टॉक कितना है?
चार हजार।
4000। और एक्सपेंसेस आउटस्टैंडिंग 900, वो इधर आएगा नहीं,
हम्म।
हाँ या ना?
सिर्फ डेप्रिसिएशन।
अभी सिर्फ बाकी क्या रहा? डेप्रिसिएशन। सो क्या मैं डेप्रिसिएशन इधर लिखूं? टू डेप्री। बेटा फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस कितना है जरा चेक करके बताओ।
Ten five hundred. Seven
7500 है क्या फर्नीचर का ओपनिंग बैलेंस? Branch accoount में दिया है देखो।
Yes, sir.
हाँ।
और बाय कितना किया है?
Two hundred.
2500। सो बेटा देखो 7500 प्लस 2500, बेटा घाई मत करो प्लीज, क्योंकि इधर बहुत बच्चों ने राडा किया है। डेप्रिसिएशन क्या रेट बताया?
Ten percent.
On what?
Book value.
ऐसे लिखा है ना, 10% on book value has to be provided on furniture. Now you tell me what is the book value? Book value is 10,000.
Hmm.
Book value is 10,000.
हाँ।
उन्होंने कहीं नहीं बोला ओपनिंग वैल्यू पर करो, उन्होंने ये भी नहीं बोला प्रोपोर्शन, उन्होंने क्लियर कट भाषा यूज की है, बुक वैल्यू पर 10 टक्का। तो बुक वैल्यू तो बेटा साढ़े सात हजार और ढाई हजार ही होगी ना।
हम्म।
So into 10%, can I not have the figure?
हजार।
1000 से हो।
ओ।
अब मैं आपसे पूछूँ जीपी कितना आएगा? टू जीपी,
उन्नीस हजार।
Nineteen thousand.
टू जीपी 19,000। ये टैली कर गुड़िया। बेटा कोई कमीशन वगैरह है क्या?
नहीं।
ओके, इधर क्या आएगा? बाय जीपी
Brought down.
19,000 और टू एनपी
Four thousand six hundred.
4600।
Yes.
तुम्हारे ऊपर जिम्मेदारी है, तुम्हारे कंधों के ऊपर, कि तुम्हें ये एनपी लेकर Branch accoount टैली करके दिखाना है।
Done sir, करके बताएँगे।
उन्होंने बोला ना Branch accoount भी बनाओ, तुम्हें ये एनपी लेकर Branch accoount टैली कर कर दिखाना पड़ेगा।
बनाएँगे। करेंगे।
अगर मान लो आ गया ना ये क्वेश्चन एग्जाम में तो बोनस मार्क्स है, और जो नहीं करके आए पेन भी नहीं उठा पाएँगे। पहले यहाँ तक आ जाओ, फिर हम Branch accoount बनाएँगे।
सर हम लोग बनाएँगे ना।
नहीं नहीं, ये मुझे करना पड़ेगा बेटा, आई लेफ्ट ट्वेल्व। यहाँ तक आ गई गुड़िया? कैन आई गो अहेड बेटा?
Yes, sir.
Okay, now I am requesting you all कि एक बार जितना Branch accoount आपको दिया है उतना बना लो, जितना Branch accoount आपको दिया है उतना बना लो, कॉपी कर लो, कोई दिक्कत नहीं। सर अगर मैं डायरेक्टली बैलेंस लेकर करूँ तो भी चलेगा, बट मैं Branch accoount जैसे आपको सिखाया वैसे ही करूँगा। तो मेरे साथ लिखना शुरू करो। To balance brought down, can I not write down cash 7500, फिर डेटर्स
हम्म। Three thousand.
यस बेटा go ahead.
Furniture seven five hundred.
Furniture 7500,
Stock ten thousand.
Stock 10,000,
To goods sent to branch forty five thousand.
to goods sent to branch 45,000,
अभी फर्नीचर परचेज नहीं है।
टू कैश अंडरलाइन कर कर फर्नीचर, क्योंकि एचओ और इसके बीच के ट्रांजैक्शन है ना, फर्नीचर 2500 और साथ ही साथ सन्ड्री एक्सपेंसेस कितना आएगा 8000, क्रेडिट साइड में आएगा by outstanding expenses opening balance 1000, सही है ना ओपनिंग बैलेंस, और बाय
हाँ। हाँ। हजार। Bank
कैश बैंक अंडरलाइन कर कर रेमिटेंस, रेमिटेंस कितना है बेटा जी 62,000।
sixty two thousand.
फिर उसके बाद में आपका आएगा by balance, but by balance तुम लिखोगे नहीं क्योंकि मैंने ऐसी कोई चीज आपको सिखाई नहीं है।
By closing balance
अब आपके ओपनिंग बैलेंसेस आ गए, वैसे ही आपके पास क्या आनी चाहिए क्लोजिंग बैलेंस। जो बेटा मैं ब्लैक में लिख रहा हूं वो भी आपको समझ में आना चाहिए, please understand. I will write down by balance carried down. मुझे कैश का बैलेंस चाहिए, मुझे डेटर्स का बैलेंस चाहिए, मुझे फर्नीचर का बैलेंस चाहिए और मुझे स्टॉक का भी बैलेंस चाहिए। तो स्टॉक मुझे लाइन में नीचे दिया है 4000, फर्नीचर का बैलेंस बेटा मैंने 10,000 माइनस 1000, मेरा बैलेंस है 9000।
one thousand.
बेटा मेरा डेटर्स का बैलेंस देख के बता, क्लोजिंग बैलेंस, डेटर्स अकाउंट बनाया हुआ है, देखो तुम्हारा क्वेश्चन ही दिया हुआ है debtors account, turn the page, debtors account का बैलेंस है 8000, दिख रहा है क्या?
Eight thousand. Eight thousand.
और वैसे ही बेटा कैश का क्लोजिंग बैलेंस देख के बता बेटा 5000, ये क्वेश्चन में ही दिया हुआ है।
Five
और बेटा जी टू आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, ये बैलेंस नीचे दिया हुआ है बेटा 900 क्लोजिंग बैलेंस, से यस और नो। और टू जीपीएल जो ऑलरेडी हमने ब्रांच का ट्रेडिंग से निकाला 4600, उसके बाद में ये अकाउंट टैली होना चाहिए। और अगर मान लो नहीं भी आप टैली करते हो तो 4600 बैलेंसिंग फिगर आना चाहिए।
आ रहा है। आ रहा है सर।
आ रहा है?
हम्म।
कितने पे टैली हो रहा है?
Four thousand six hundred.
बैलेंस कितने पे टैली हो रहा है? 89,000 ना,
हाँ एटी नाइन
चेक कर लो।
एटी नाइन थाउजेंड हाँ।
मुझे
मस्त लग रहा है मेथड।
मजा आ गया।
ये वाला।
अभी
इधर से लेकर
दो अकाउंट को चेक कर लो, trading P and L account दिया तुमने तुम्हारे मैनेजमेंट को, तो वो, वो बंदा सीख के आया होगा, उसको ये समझ में आएगा चार छह सौ कैसे आया, बट तू उसको Branch accoount देगा
बाउंस <laughs> ओवरहेड्स।
तो लपड़ा है क्या नहीं है।
हाँ।
इसलिए बेटा जी फाइनल अकाउंट मेमोरेंडम बेसिस पे बनाते थे। बिलीव मी, अगर ये क्वेश्चन आया तो ये क्वेश्चन लेकर डूबेगा मेजोरिटी को।
हम्म।
इसको अच्छे से करके जाना, लिख लो revise before exam. This is a module question and it can be asked. Why it cannot be asked? It can be asked. Agreed? Now we are on the last part of the today's story, and, uh, I am going to talk to you today is about wholesale price method. I am going to talk to you is about wholesale price method. अब होलसेल प्राइस मेथड हम किसमें बात करेंगे? डिपेंडेंट ब्रांच या इंडिपेंडेंट ब्रांच, दोनों में ही उसका कैलकुलेशन पोर्शन देखना है। होलसेल प्राइस मेथड नाम का कोई मेथड नहीं है, जैसे मैंने फाइनल अकाउंट मेथड है, डेटर्स मेथड मेथड है, स्टॉक एंड डेटर्स मेथड भी मेथड है, बट होलसेल प्राइस इसलिए सिर्फ अलग से डील करना क्योंकि उसका एक ट्रिक है जो हमको अलग से देखना पड़ता है। Are you getting my point? So boys and girls, without wasting the time, we are going to do question number 6 and 7 and wind up the story. So please come down to 6 and 7. Now please read the question. Question 6. White Limited has a retail branch at Gurgaon. Goods are sold on 60% profit on cost. Okay. The wholesale price is cost plus 40%. Goods are invoiced from Calcutta head office to Gurgaon branch at wholesale price. From the following particulars, ascertain the profit made at HO and branch for the year ended 31st December 2007. वो क्या बोल रहे हैं, ब्रांच को कितना प्रॉफिट हुआ और HO को कितना प्रॉफिट हुआ, ये कैलकुलेट कर कर दीजिए। So you have got opening stock, you have got purchases and you have got goods sent at invoice price. Similarly, you have got expense, sales, and you have got what? Closing stock. So you have got how many items? 3 items. Are you happy? Now what do we do? Almost every time you should do this equation first, right? C, P, W P, P, S P or I P.
Now what is C cost? P is profit earned by HO and WP is the selling price of HO and P is the profit earned by branch and selling price is the goods which are sold to the customer. So if you read carefully, it says goods are sold on 60% profit on cost. किसका परसेंटेज दिया है? Cost का. So can I not write down 100? So it will be 160. Sold to customer बोला है या sold बोला है. The wholesale price is cost plus 40%. So cost plus 40% means 140. So इसके बीच में प्रॉफिट कितना है? 40. और इसके बीच में प्रॉफिट कितना है? 40. Do you all appreciate? अच्छा, और उन्होंने ये बोला कि goods are invoice from Calcutta head office.
Sir twenty आएगा।
Twenty.
20 लिखा है मैंने,
हाँ सर, हाँ सर।
हाँ।
ठीक है। <laughs> From the following particulars, ascertain the profit made at HO and branch for the year ended 31st December 2007. So बेटा HO दो लोगों को माल बेच रहा है, एक कस्टमर को इस रेट पर, ब्रांच को इस रेट पर, और ब्रांच माल बेच रही है एक ही रेट पर 160 और उसके लिए cost है 140। सो बेटा आपको क्वेश्चन करते हुए अपने आप समझ में आएगा कि हम कैसे सॉल्व करेंगे। So everyone is requested to create trading and profit and loss account. गुड़िया जल्दी से कर, trading and profit and loss account columnar format में बनेगा। एक कॉलम होगा एचओ, दूसरा होगा ब्रांच, एक कॉलम होगा एचओ और दूसरा होगा branch. Now what do we do? What do we do?
Opening balance.
To opening stock.
H O one lakh seventy five thousand.
How much will I write down? One lakh seventy-five thousand. Branch का ओपनिंग स्टॉक दिया है क्या बेटा जी?
नहीं।
नहीं, कोई दिक्कत नहीं। Next, to purchases
दस लाख पचास हजार।
ten lakh fifty thousand. Now goods sent at, so can I not write down by goods sent to branch, it is three lakh seventy-eight thousand. Can I expect one thing from you student? ये HO की इनकम है, ब्रांच का क्या है? Expense. So can I not write down to goods sent to branch, और ब्रांच के कॉलम में हम लिखेंगे three lakh seventy-eight thousand. I hope you got my point.
Yes, sir.
Moving ahead, you have got two expenses.
P and L account में आएगा 56 7000, इधर आएगा by sales ten lakh seventy one thousand and three lakh fifty thousand, and by closing stock you have four lakh twenty thousand and sixty three thousand.
Three
So there is no concept of reversal of loading, nothing nothing. मैंने सिर्फ ये बताया था कि स्टॉक रिजर्व आएगा लास्ट में, और वो क्यों आएगा, कब आएगा, सब बातें करता हूं अभी। चेक कर लीजिए बेटा जी, एक ये इफेक्ट मैंने आपको बताया और फिर उसको एक्सपेंस दिखाना मैंने ये चीज सिखाई। अब हर एक के इसमें एक्सपेंस भी आ गई, इनकम भी आ गई। अब इनके जीपी निकाल दीजिए। टू जीपी
Two lakh twenty four thousand H O.
कितना बता रही गुड़िया?
six lakh forty four
Six lakh forty four.
Six lakh forty four thousand आ रहा है मेरा भी, six lakh forty four thousand,
thousand. Thirty five thousand.
Thirty five credit.
thirty five thousand आ रहा है क्या?
हाँ।
डेबिट में आ रहा है बेटा, क्रेडिट साइड क्यों?
डेबिट में ही आया है।
और फिर इधर आ जाएगा बाय जीपी six lakh forty four thousand और थर्टी फाइव थाउजेंड, और फिर इधर आना है टू एनपी, है नहीं?
Five lakh eighty eight thousand.
Twenty eight thousand. Five lakh eighty eight and
Five lakh eighty eight thousand and
twenty eight thousand.
Twenty eight thousand.
okay. अब तुम बोलोगे सर इतनी फालतू की प्रॉब्लम क्यों कराई हमसे?
नहीं, इसमें वो ट्विस्ट है ना।
अभी सुनो मेरी बात, क्या इश्यू है इसमें। एक बार यहां तक लिख कर हो जाए तो फिर मुझे बताना। ये कॉन्सेप्ट प्रॉब्लम है सिर्फ, इसके आगे बैंड बजेगी अपनी। क्या है, अगली प्रॉब्लम में आपको क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिया जाएगा। क्लोजिंग स्टॉक निकालना एक अपने आप में हरक्यूलियन टास्क है। होलसेल प्राइस मेथड में क्लोजिंग स्टॉक निकालने के लिए बोलते हैं। ये सिर्फ कॉन्सेप्ट क्वेश्चन है, इसलिए मैंने नहीं कराया। बट इधर मुझे जो आपके दिमाग में भरना है वो बात यह है, सुनिए। If you are carefully and very closely observing, you will notice that on the credit hand side you have adjusted the goods sent to branch as sales,
hmm.
and which is assumed to be what? Cost.
हाँ।
तो इस 3,78,000 पर एचओ ने प्रॉफिट कमा लिया है।
हम्म।
बट सारा
बट वो जो माल ब्रांच के पास गया है उसमें सारा का सारा माल बिका नहीं है, अभी भी 63,000 के गुड्स है, और ये 63,000 के गुड्स कहां से आए होंगे? एचओ से, और एचओ ने उस पर प्रॉफिट कमाया है। मतलब एक एंटिटी के एंगल से देखोगे, एचओ ने ब्रांच को भेजा, ब्रांच के पास माल पड़ा हुआ है और एंटिटी कह रही है कि मुझे प्रॉफिट हो गया, विच इज रॉन्ग। हाँ या नहीं? सो जो ब्रांच के पास माल पड़ा है, जब आप ऐसा बनाओगे जीपीएल, तो इधर आप क्या लिखोगे? By NP of HO five lakh eighty eight thousand से एस, और by NP of what branch कितना लिखोगे? 28,000, और इधर लिखना पड़ेगा to stock reserve. Now comes question why, क्योंकि बेटा जी 63,000 का माल किसने बेचा था? एचओ ने ब्रांच को भेजा था, और ब्रांच के पास अभी भी है, इस पर प्रॉफिट किसने रियलाइज किया था? ब्रांच एचओ ने, which is unrealised from entities point of view. So अगर ये इक्वेशन देखोगे तो ये कौन सी प्राइस पर रिप्रेजेंट कर रहा है? 140 क्या? तो 140 पर कितना? 40 का प्रॉफिट है क्या? So can I not say my stock reserve is 63,000 into 40 divide by 140,
अठारह हजार
Eighteen thousand.
18,000, और फिर ये जाएगा to net profit of whatever P and L account, and how much is that? Five lakh eighty eight plus 28,000 minus 18,000, कितना आ रहा है?
Five lakh ninety eight.
Five lakh ninety eight.
Five lakh ninety eight thousand. Do you all appreciate?
Yes, sir.
मैं आपसे एक छोटी सी विनती करता हूं बेटा, प्लीज नाराज नहीं होने का कि अगर मॉड्यूल ने एक और कॉलम बनाकर इधर स्टॉक रिजर्व लिख दिया, या मॉड्यूल ने एचओ के कॉलम में इधर लिख दिया टू स्टॉक रिजर्व, कितना स्टॉक रिजर्व लिखेंगे? 18,000, बराबर। एचओ का स्टॉक रिजर्व लिखना पड़ेगा ना, एचओ ने प्रॉफिट कमाया तो एचओ का प्रॉफिट रिवर्स करना है। सो ये वाला फिगर चेंज हो जाएगा फिर, तो फिर चिड़चिड़ नहीं करना। हमने क्या किया, एक सेपरेट अकाउंट बनाकर वहां पर लिख दिया इसका एनपी इतना, इतना एनपी और स्टॉक रिजर्व और ये फाइनल प्रॉफिट है। Say yes, I hope you have understood this. So wholesale price method में स्टॉक रिजर्व के बारे में ध्यान देना, और अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको और एक चीज सिखाऊंगा क्या करना है, ठीक है। So please come along and wind up this sixth question. और क्वेश्चन नंबर 7 के साथ डिपेंडेंट ब्रांच खत्म होगी, और डिपेंडेंट ब्रांच के बाद कल शुरू करेंगे हम इंडिपेंडेंट ब्रांच। आप सभी लोगों से विनती है कि पूरे क्वेश्चंस देखकर निकाल देना जो भी डिपेंडेंट ब्रांच के हैं।
Yes, sir.
चले भी आगे।
Yes, sir.
We are now there on question number seventh. Please come down to the question number seventh. A head office invoices goods to its branch at 20% less than the list price, that is catalog price. Catalog price is a selling price. Goods are sold to the customer at cost plus 100%. This is the catalog price. From the following particulars, ascertain the profit made at HO and wholesale basis for the year ended 31st December 2007. बेटा made at HO and branch लिखो, and branch at the wholesale basis for the year ended वगैरह वगैरह, ठीक है। चले भी आगे। ओपनिंग स्टॉक है, एट आईपी फॉर ब्रांच है, एचओ के लिए तो cost है। परचेसेस दिया हुआ है, goods sent to branch at IP. Sales दिया हुआ है, एचओ ने भी सेल्स किया है, ब्रांच ने भी सेल्स किया है, एक्सपेंसेस दिया है। Assume that head office sells goods to customer at catalogue price. पहला काम आप सभी बच्चों से कि पहले इक्वेशन फ्लोट करिए, C P W P P S P,
Done.
C P W P P S P, equation frame कीजिए। और इस क्वेश्चन में अभी आपको बता दूं क्लोजिंग स्टॉक दिया हुआ नहीं है, ये आपको निकालना है। They haven't given you the closing stock. तो पिछले क्वेश्चन के मुकाबले इसमें हम दो स्टेप और नहीं सीखेंगे। तो इक्वेशन फ्रेम कीजिए, सी पी डब्ल्यू पी और I P और S P.
Yes, sir.
Okay, if you are all ready, can I take it to the next step? C hundred Y hundred, जरा जाके देखो कस्टमर को माल कैसे दिया जाता है, cost plus hundred percent, so this will be 200।
S P
Hmm.
W P क्या लिखा तुमने?
140, 160.
One one Sixty.
160, 140, 200 कैटलॉग प्राइस है, उससे 20% लेस, सो 200 का 20%, दैट बिकम्स 40।
One sixty. Less twenty percent. One sixty हो गया.
40 लेस करेंगे तो तुमको मिलेगा ये 160।
हाँ।
और जिन्होंने 140 लिखा, तुम पहले बॉल पर बोल्ड हुए हो। ये सोच के लिखने का 160 आएगा, क्योंकि उसके बाद में आगे की सारी चीजें फिगर्स रॉन्ग हो जाएंगे। ये इक्वेशन सबसे इंपॉर्टेंट थी। तो जाहिर सी बात है ये 60 है और ये 40 है। I hope you got my point. So now without wasting time again create.
Trading
मैं इस बार 3 कॉलम बनाऊंगा,
Stock reserve.
नहीं ठीक है दो ही बनाएंगे, जान नहीं खाएंगे बस। एच ओ यो ब्रांच, एच ओ और branch, trading and P and L account. Veer Bahadur बच्चों इधर लिखेंगे to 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 to
Opening stock.
opening stock.
opening stock कितना 40,000
Sixteen.
Sixty.
बेटा, 16,000 पर स्टॉक रिजर्व निकालना है, बट अभी नहीं, एक बार जनरल पी एंड एल अकाउंट निकल जाएगा फिर करेंगे। से यस और नो?
Yes sir.
यस।
Sir.
फिर टू परचेसेस
चार पेटी.
Four lakh.
4 लाख, बिल्कुल सही बेटा।
Goods sent to bank.
टू और by goods sent to branch
Ninety six thousand.
Ninety.
for HO it is 96,000, for branch it is expenses 96,000, goods received from BHO बोल सकते हो या goods sent to branch 96,000, the way you want it.
Hmm. By sales.
By sales
Six lakhs.
it happens to be 6 lakh
Eighty thousand.
Eighty thousand.
and 80,000, and by, oh, by कुछ नहीं, to expenses, पर सर ये इधर आएगा ना, हाँ, to expenses
Eighty six. P and L में. Eighty six and four thousand.
Eighty six thousand, four thousand.
86,000 and 4,000. So boys and girls, have you all realized that here is one item missing which is called as closing stock?
Hmm.
ना हमें एचओ का पता है ना ब्रांच का पता है। जब तक क्लोजिंग स्टॉक नहीं आएगा जीपी निकालना गलत होगा। से यस।
Yes sir.
इसमें शॉर्टकट है एक, बट फिर मैं तुम्हारी बैंड बजा दूंगा डिपार्टमेंट चैप्टर के हिसाब से, तो मैं आपको वर्किंग नोट करना एक ही तरीके से सिखाऊंगा, तो डिपार्टमेंट अकाउंट में भी वही वर्किंग नोट तरीका काम आएगा। डिपार्टमेंट में भी कई बार आपको स्टॉक की वैल्यू निकालनी पड़ती है। अब इधर देखो, मुझे 96,000 में कितना प्रॉफिट है मुझे पता है, और 6 लाख में कितना प्रॉफिट है मुझे पता है, तो मैं अगर इधर जीपी लिख दूं तो मुझे ऑटोमेटिकली क्लोजिंग स्टॉक मिल जाएगा। But I don't want to do that, I am just saying, वो तो कोई भी कर लेगा, बच्चा भी करेगा, but I need to teach you from other angle also, क्योंकि वो डिपार्टमेंट में भी काम आएगा। तो आपको क्लोजिंग स्टॉक निकालना है। सो क्लोजिंग स्टॉक कैसे निकलेगा देखो, I will write down closing stock at HO. No one is going to write, everyone is going to see it logically first, क्योंकि सीखने की बात है। मैं कहूंगा ओपनिंग स्टॉक एट HO। बताओ बेटा कितना है ओपनिंग स्टॉक एट HO?
Forty thousand.
40,000, बिल्कुल सही बेटा। फिर मैं लिखूंगा एड परचेसेस
Purchase
Four lakh.
four lakh.
4 लाख।
Goods
बेटा और कहीं से भी कोई माल आया क्या हमारे पास?
नहीं।
नहीं। सो इल्ले 4,40,000 less cost of goods sent to branch,
Branch ninety six thousand.
okay, और तुमने बोला 96,000 बन गए पप्पू। अरे गधेड़ो, डेबिट साइड में cost है 100, 100 में से 140 या 160 कैसा माइनस करते?
Thirty six.
समझ में आ रहा है कि नहीं? cost में से cost माइनस होएगा।
Sixty thousand.
You can not subtract 96,000, please understand this are cost. So इसमें से cost ही माइनस होगा। तुम 96,000 माइनस कर रहे हो तो 96,000 is wholesale price. You will have to convert 96,000 at a wholesale price. Say yes.
Sixty thousand.
So बेटा जी ये एट cost निकल रहा है, तो कैसे निकालेंगे देखो, 96,000 पूरी क्लास का ध्यान इधर, into 100 divide by 160,
Sixty thousand.
60,000 less cost of goods sold.
Hmm.
Can I expect an answer from you? What is the sale?
Three lakhs.
What is the sale by HO?
Six.
HO का सेल कितना है?
Six lakh.
6 लाख है क्या? So now my dear friend 6 lakh. ये कौन सी रेट पर सेल होता है? 200 पर, क्योंकि कस्टमर को 200 पर बेचते हैं। इधर कितने में बेचते हैं? 160। सो डिवाइड बाय 200 और उसकी cost कितनी? 100 है क्या? मतलब 200 को 100 में कन्वर्ट करना है,
Three
Three lakh.
3 लाख। इसके अलावा कोई नॉर्मल लॉस, एबनॉर्मल लॉस कुछ भी नहीं।
कुछ नहीं। Eighty thousand.
तो बेटा जी इसके बाद में जो बचा हमारे पास क्या बचा? क्लोजिंग स्टॉक एट cost कितना आ रहा है बेटा?
Eighty thousand. Eighty thousand.
Eighty thousand.
I hope you all have understood what I have done. Similarly I have to calculate closing stock at branch at WP, क्योंकि ब्रांच को सिर्फ WP ही पता है। Branch will not be able to tell me what is the cost. I will have to convert WP into cost. So I'll write down opening stock at WP.
ब्रांच के यहां पर 16,000. I will write down goods received from HO at WP, it is 96,000 I believe.
Yes.
So what is the total? 16 plus 96,
One lakh twelve thousand.
one lakh twelve thousand. Less cost of, in the bracket WP, WP of goods sold. What is the sale value?
Eighty thousand divided by
Sale value is 80,000 है क्या? Now boys and girls, 80,000 is at 200 and I'll have to convert it into what?
one
160 WP. So into 160 ना, not 100. 100 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा? Cost. मुझे चाहिए WP, क्योंकि WP में से WP माइनस होगा। कितना आ रहा है बेटा?
Sixty-four thousand.
64,000. I'll subtract and और तो कोई माल के साथ नहीं किया ना अपन ने।
Forty-eight. Forty-eight thousand.
So 48,000 is what? My closing stock at branch. But having said that, I'll have to now calculate stock reserve on this. हाँ नहीं? And stock reserve will be 48,000 into कितना stock reserve है 48,000 में? 60 divide by 160. Equation के पास ध्यान दो। 48,000 represents 160. उसमें stock reserve 60. बताओ बेटा कितना रहा है?
eighteen thousand.
18,000. That's absolutely correct. समझे क्या पांडे जी? तो जो क्वेश्चन 6 में दिख रहा था वहां तक सिर्फ लॉजिक घुसा है मैंने दिमाग में। फिर यहां से अभी मैंने आपको क्या ट्रीट किया कि स्टॉक कैसे निकालते हैं, और इसी तरीके से करना बेटा, क्योंकि इंस्टीट्यूट आपके इसी तरीके से स्टॉक निकालती वैल्यू। और दूसरी खास बात, डिपार्टमेंट में ये मेथड नहीं आए तो तकलीफ है। सो डिपार्टमेंट में मैं सिखाऊंगा ये मेथड निकालना, बट अभी करके रखेंगे तो उस समय और इजी होगा। चलो लिख कर ले लो बेटा जी।
कोई प्रॉब्लम? इल्ले कोई प्रॉब्लम?
सर वो ओपनिंग स्टॉक का इशू प्राइस
ओपनिंग स्टॉक का भी स्टॉक रिजर्व आएगा।
डायरेक्ट इम्पैक्ट लास्ट में।
16,000 जो है ना, ये इधर स्टॉक रिजर्व, ये गुड़िया क्या बोल रही है, ये स्टॉक रिजर्व किसका है? क्लोजिंग स्टॉक का है ना, तो वैसे ही स्टॉक रिजर्व निकलेगा किसका? ओपनिंग स्टॉक। तो वो कैसे निकलेगा बेटा? 16,000 इंटू 60 डिवाइड बाय 160, कितना आ रहा है बेटा? ऑफ कोर्स 6,000 आएगा, सही है ना?
वो नहीं सर, क्वेश्चन में opening stock at cost bracket में at IP for
At IP for branch that means WP.
हाँ मतलब उसका इम्पैक्ट हम ओके
Okay, I ask you something. Branch का डब्ल्यूपी है और पिछले साल जब डब्ल्यूपी था वही ओपनिंग इस बार बन के आया है, तो पिछले साल उन्होंने स्टॉक रिजर्व क्रिएट किया होगा।
हाँ हम्म।
So will have to carry forward the stock reserve current year में भी। सो हम ओपनिंग स्टॉक का स्टॉक रिजर्व कैरी फॉरवर्ड करेंगे जब तुम्हें क्लियर हो जाएगा। तुम्हारा अगर ये क्वेश्चन है कि स्टॉक कौन सी वैल्यू पर है, वो 16,000, it is at WP. At IP to branch बोला है ना, so branch is nothing but WP to HO. So if it is WP to HO, we'll have to calculate the stock reserve, and stock reserve is 6,000, and this stock reserve is on what? Opening stock. समझ में आया गुड़िया?
चलो अभी आगे। ओके, ये देखो बेटा, so by closing stock HO का कितना है बेटा? एचओ का बताओ।
एटी थाउजेंड अस्सी हजार।
हाँ 80, और ब्रांच का कितना है बेटा?
Forty eight.
48। Now calculate the GP,
Three lakh thirty six thousand.
3,36,000, और
सोलह हजार।
ब्रांच का 16,000 आ रहा है क्या?
हाँ।
ये टैली करो, आगे बढ़ो। By GP brought down, so I will write down 3,36,000 और 16,000, डन।
हाँ।
और फिर निकालो 2 NP, 336 minus 86 will become 2,50,000 और 16 माइनस 4 इज 12,000।
टू फिफ्टी।
यहां तक एनपी आया, हाँ या नहीं? अब मैं कंसोलिडेटेड पी एंड एल अकाउंट बनाऊंगा, कंसोलिडेटेड पी एंड एल अकाउंट। तो इस कंसोलिडेटेड पी एंड एल अकाउंट में क्या मैं लिख सकता हूं क्या? बाय एचओ प्रॉफिट कितना है बेटा जी?
टू लाख
2,50,000। ब्रांच प्रॉफिट, ब्रांच प्रॉफिट कितना आएगा?
बारह हजार।
12,000, से एस। और इधर आएगा by,
Stock reserve
by stock reserve, opening पर कितना स्टॉक रिजर्व है बेटा?
six thousand.
6,000। टू स्टॉक रिजर्व क्लोजिंग पर कितना है बेटा?
अठारह हजार।
कितना बता रही बेटा?
अठारह।
18,000। सो बेटा जी to net profit which will be transferred to the balance sheet and it is how much?
Two lakh fifty thousand.
6,000 plus two lakh fifty thousand plus 12,000 minus 18,000. काय भाऊ किती?
दोन पंद्रह।
2,50,000. Do you all appreciate? So the net profit which is carried forward to the balance sheet is 2,50,000.
सर ये वाला एडजस्टमेंट स्टॉक रिजर्व का हम ऊपर भी दे सकते थे ना?
एक दो मिनट बेटा।
हाँ।
ढाई लाख का नेट प्रॉफिट आ रहा है क्या बेटा?
हाँ।
हाँ बेटा, कौन सा?
अगर जो ये स्टॉक रिजर्व हम ऊपर ही दे देते हैं जब नेट प्रॉफिट
स्टॉक रिजर्व अगर ऊपर लेना है तो always in HO column, never in branch.
H O
Why? क्योंकि ब्रांच को प्रॉफिट नहीं हुआ, स्टॉक रिजर्व किसको हुआ है? एचओ को प्रॉफिट हुआ है। So you have to reverse the profit of HO.
Okay.
कई सारे बच्चे गड़बड़ क्या करते हैं, ब्रांच के कॉलम में लिखते हैं, ब्रांच को प्रॉफिट नहीं हुआ, ये प्रॉफिट हुआ है एचओ को, सो एचओ का प्रॉफिट रिवर्स होगा।
वही।
यस और नो?
यस सर।
हो गया। एक बार प्रॉफिट चेक करना है क्या तुम्हें अपना सही निकला है कि नहीं निकला? ये देखो कैलकुलेटर पर लो, छह लाख प्लस अस्सी हजार, सिक्स लाख एटी थाउजेंड है क्या?
हाँ।
प्रॉफिट परसेंटेज था hundred divide by two hundred,
तीन चालीस।
three lakh forty thousand profit आया। अब थ्री फोर्टी में से जो भी जो ये जीपी आया बेटा, एक्सपेंसेस लेस कर दो, three forty minus eighty six Minus four thousand, आपका लास्ट का प्रॉफिट मैच होना चाहिए टू लाख फिफ्टी थाउजेंड, और मैच हो रहा है कि नहीं?
ninety.
Yes, so our answer is right. जमया।
Yes sir.
So with this which branch we have completed? Dependent branch. अच्छा, होलसेल ब्रांच मेथड के मैंने सिर्फ छोटे एग्जाम्पल्स लिए, वैसे मैंने कहा होलसेल ब्रांच मेथड का मैं जो एग्जाम्पल ले रहा हूं ये कोई टाइप नहीं है, ये कैलकुलेशन का तरीका है, इसलिए इसके छोटे बेसिक कॉन्सेप्ट्स लिए। इसके पूरे बड़े इंडिपेंडेंट ब्रांच में इसके प्रॉब्लम्स आएंगे और इसमें भी आएगा डिपार्टमेंट accoount में। तो ये अभी सिर्फ हमने कॉन्सेप्ट डील किया है, इसके ऊपर जब क्वेश्चंस आएंगे तो मे बी और तुम्हारा हाथ खुलेगा। यहां तो कोई क्वेरी होगी तो पूछ लो। Done done done. So with this it's time to depart and it's time for you to start dependent branch, complete it up, wind it up and it should be all okay. Okay, चलो प्यार से बाय बोलो, bye and God bless you all, take care.